हेलो डियर स्टूडेंट्स, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel Study With Dular में। बच्चों, ये Class 4 का इंग्लिश बुक है, Ch 6 है और इस चैप्टर का नाम है ThePlantofWonderland। Wonderland का मतलब होता है कोई काल्पनिक जगह, जैसे कि परियों का देश। तो यहाँ पे इसका मतलब होगा परियों का देश का पौधा। इस चैप्टर में एक इंटरेस्टिंग स्टोरी दिया हुआ है, जिस प्रकार से उत्तर भारत में अकबर के दरबार में बीरबल बुद्धिमानी के लिए बहुत प्रसिद्ध थे, उसी तरह से दक्षिण भारत में राजा कृष्णदेव राय के दरबार में तेनालीरामन बहुत ही बुद्धिमान थे। उन्हीं से संबंधित यह कहानी दिया हुआ है। आइए हम लोग इसको पढ़कर देखते हैं। A stranger once visited the court of King Krishna Deva Raya. एक बार एक अजनबी, एक अनजान व्यक्ति कृष्णदेव राय के दरबार में आता है। He said, और वह कहता है, I am Somappa. मतलब वह अपना नाम बतला रहा है कि मैं सोमप्पा हूँ। I have come from a country named Neel Neelmay. मैं नील नीलमय नामक देश से आया हूँ। I have a unique gift of Wonderland. मेरे पास परियों के देश का एक अद्भुत तोहफा है। Before some days blue fairy came to me from Wonderland. कुछ दिन पहले एक नीली परी परियों के देश से मेरे पास आई थी। She gave me a multi coloured plant. उसने मुझे कई रंगों वाला एक पौधा दिया। It has leaves of 7 colours. उसकी पत्तियां 7 रंगों की है। Blue fairy said to me, और ब्लू फेरी मुझसे बोली, this is a dream plant. यह एक सपनों वाला पौधा है, मतलब लोगों का सपना होता है इस तरह का पौधा रखने का, घर को सजाने के लिए। और यह पौधा सिर्फ परियों के देश में, मतलब हमारे देश में मिलता है। यहाँ पे पिक्चर देख रहे हैं, ये है सोमप्पा जो कि इस यूनिक प्लांट को लेकर आया हुआ है, और ये किंग कृष्णदेव राय, राजा कृष्णदेव राय है। तो आगे क्या कहानी दिया हुआ है, I want this plant to be kept in your palace. मैं चाहता हूँ कि आप इस पौधे को अपने महल में रखें। It will add to the beauty of the palace. यह महल की खूबसूरती में और बढ़ोतरी करेगा। ये महल में रहेगा तो महल और ज़्यादा सुंदर लगेगा। I have come here to present you this plant. मैं आपके यहाँ इस पौधे को भेंट करने आया हूँ, तोहफे के रूप में देने आया हूँ। सेड सोमप्पा, सोमप्पा ने कहा। The king filled with curiosity, राजा को उत्सुकता हुई, जानने की उत्सुकता हुई कि किस प्रकार का प्लांट है। He said, और उन्होंने कहा, let me see that unique plant, कि मुझे दिखाओ वो अद्भुत पौधा।
Somappa put his hand into a big bag. Somappa ने अपने एक बड़े बैग में, अपने साथ जो बैग लाया था उस बड़े बैग में हाथ डाला। He took out a pot made of marble, और उसने एक पॉट निकाला जो कि मार्बल से, संगमरमर से बना हुआ था। There was a bright plant in the pot, और उस पॉट में एक चमकीला सा पौधा लगा हुआ था। There were leaves of seven colours in it, और उसकी पत्तियाँ सात रंगों की थी। सम लीव्स वेर येलो, कुछ पत्तियाँ पीले कलर के थे। सम वेयर पिंक, और कुछ गुलाबी कलर के थे। सम वेयर रेड, और कुछ लाल थे। सम वेयर ब्लू, कुछ नीले कलर के थे। Some were shining like silver, और कुछ चांदी के रंग के चमक रहे थे। There were some leaves of golden colour, और कुछ पत्तियाँ सोने के रंग के, सुनहरे रंग के चमक रहे थे। आगे यहाँ पे दिया हुआ है the king was very glad to see the plant. राजा उस पौधे को देखकर बहुत खुश हो जाता है। He said, और वह कहता है, really it is a wonderful gift, सचमुच यह एक आश्चर्यजनक तोहफा है। I have never come across such a plant in my life, मैंने अपने जीवन में आज तक इस तरह के पौधा कभी नहीं देखा है। There may not be anything as precious as this plant, कोई भी चीज़ इस पौधे के जितना कीमती नहीं हो सकता। You may take anything which you want, तुम इस पौधे के बदले कुछ भी ले सकते हो, कुछ भी मांग सकते हो। Meanwhile Tenali Raman stood and said, थोड़ी ही देर में तेनाली रामन खड़ा होता है और कहता है, my lord you are absolutely right, महाराज आप बिल्कुल सही कह रहे हैं। This plant is very beautiful, यह पौधा बहुत सुंदर है। Its leaves are more beautiful than the plant, और इसकी पत्तियां पौधे से भी ज़्यादा सुंदर है। It seems that its leaves have become a little dirty while bringing, ऐसा लगता है लाने के क्रम में, इस पौधे को लाने के क्रम में उसके पत्तियों में कुछ गंदगी जम गई है। It will look more attractive if it is cleaned by water, यह और भी ज़्यादा सुंदर लगेगा, आकर्षक लगेगा अगर इसे पानी से धो दिया जाए। Tenali Raman indicated a courtier, Tenali Raman ने एक दरबारी को संकेत किया पानी लाने का। He went from there and return with a bucket of water, वह जाता है और वापस एक बाल्टी पानी लेकर आता है। Tenali Raman started pouring water on the plant, और तेनाली रामन उस पौधे में पानी डालने लगता है। The colour on the leaves mixed with water, और उस पत्तियों में जो कलर लगा हुआ था, रंग लगा हुआ था, वो पानी के साथ मिक्स होकर निकलने लगता है। They became discoloured, और वो कलर रहित हो जाता है, उसमें से रंग छूट जाता है। He touch the leaves with his fingers, और वह अपने उंगली से उन पत्तियों को छू कर देखता है। There was a lot of colour on his fingers, और उसकी उंगलियों में बहुत सारा कलर लग जाता है, रंग लग जाता है। Not only the king but also the courtiers were astonished at it, सिर्फ राजा को ही नहीं बल्कि सभी दरबारी को यह देखकर अचंभा हुआ। Somappa became very sad. तो सोमप्पा बहुत दुखी हो गया। तेनाली रामन सेड, तेनाली रामन ने कहा, my lord Somappa is not guilty for it. महाराज, इसके लिए सोमप्पा दोषी नहीं है। Blue fairy must have deceived him. नीली परी निश्चित रूप से उसने इसे धोखा दी होगी। She must have given him a duplicate plant instead of the real one. वह अवश्य ही असली पौधे के जगह नकली पौधा दे दी होगी। All courtiers laughed at it. और सभी दरबारी इस पे हंस पड़े। The king also smiled. और राजा भी मुस्कुराने लगे। Bowing down the head Somappa accepted his guilt. सिर झुकाकर सोमप्पा ने अपनी गलती स्वीकार कर लिया। He said, और उसने कहा, I beg your pardon. महाराज मुझे माफ़ कर दीजिए। I have coloured these leaves myself. मैंने इन पत्तियों को स्वयं ही रंगा था। I have done it to get more and more reward. मैंने इसे बहुत बड़ा इनाम पाने के लिए ऐसा किया था। The king forgave Somappa for his mistake. राजा ने इस गलती के लिए सोमप्पा को माफ़ कर दिया। He said to Tenali Raman, और उसने तेनाली रामन से कहा, you have brought me on the earth from the wonderland. तुमने मुझे परियों के देश से ज़मीन पे ले आया, वरना मैं परियों के देश में भटक रहा था। You disclose the secret of colour without saying anything. तुमने बिना कुछ कहे इस रहस्य का पर्दाफाश कर दिया। Therefore you are so dear to me. इसीलिए तुम मेरे बहुत ही प्रिय हो। The king gave Tenali Raman a hundred gold coins. और राजा ने तेनाली रामन को एक सौ सोने के सिक्के दिए। यहाँ पे यह कहानी समाप्त हो गया है। आप इसको बार-बार रिपीट करके चैप्टर को पढ़ना है, आपको ज़्यादा समझ में आएगा। और यहाँ पे हम लोग देखते हैं क्या क्वेश्चंस दिया हुआ है। सबसे पहले यहाँ पे दिया हुआ है वर्ड्स, न्यू वर्ड्स, जो कि यहाँ पे इंग्लिश मीनिंग का इंग्लिश मीनिंग ही बतलाया गया है। आप इसको ज़रूर पढ़ेंगे, इसको याद भी कर लेंगे। उसके बाद यहाँ पे कुछ क्वेश्चंस दिया हुआ है, छोटे-छोटे क्वेश्चन दिया हुआ है, पांच क्वेश्चन है यहाँ पे। और टू नंबर में मैच द फॉलोइंग है, यहाँ पे मैच किया हुआ है। यहाँ पे मैं आप लोगों को बतला देता हूँ कि ये सही है या नहीं। अगर सही नहीं है तो फिर मैं आगे आपको आंसर दूंगा, अगर सही है तो फिर आप यहाँ से ही लिख लें। किंग का क्या होगा, किंग का यहाँ पे दिया हुआ है कॉर्टियर, ये सही दिया हुआ है। टीचर के साथ स्टूडेंट होगा, लॉयर के साथ क्लाइंट होगा, बिल्कुल सही है। शॉपकीपर के साथ कस्टमर होगा, ड्राइवर के साथ पैसेंजर और डॉक्टर के साथ पेशेंट, मतलब ये बिल्कुल सही है। आप यहाँ से इसको बना सकते हैं। Question number three, make opposite by adding dis, un और इम। यहाँ पे जैसे क्लोज है तो डिस्क्लोज हो जाएगा, ऑर्डर डिसऑर्डर हो जाएगा। इस तरह से यहाँ पे जोड़ जोड़ के बनाना है, उसके आगे में ये सब शब्द लगा के आप बना सकते हैं। यहाँ पे जिस तरह से भरा हुआ है यहाँ बिल्कुल सही है, लेकिन आपको दिखाई नहीं पड़ेगा, राइटिंग सही नहीं है। आपको मैं आगे इसका आंसर दे दूंगा। क्वेश्चन नंबर फोर, यहाँ पे ये जो वर्ड्स दिया हुआ है इसको चूज करके यहाँ पे भरना है। तो यहाँ जो भरा हुआ है ये भी सही है, लेकिन यहाँ पे राइटिंग सही नहीं दिख रहा है, इसीलिए मैं आपको इसको आगे आंसर बना के दे दूंगा। और क्वेश्चन नंबर 5, यहाँ पे I have won the match, यहाँ पे भी सही है। फिर भी मैं आप लोगों को आगे इसका आंसर बना के दे दूंगा। इसके अलावा क्वेश्चन इसमें है तो देख लेते हैं। यहाँ पे क्वेश्चन नंबर 5 का बचा हुआ क्वेश्चन यहाँ पे है और मैक्स सेंटेंसेस, यहाँ सेंटेंस बनाने के लिए कहा गया है। क्वेश्चन नंबर 6 में फेरी, बकेट, इस तरह से वर्ड्स दिया हुआ है। इसके बाद मेक ए फैमिली ट्री, तो ये आप लोग स्वयं बना लेंगे, मैं आपको यहाँ तक आंसर बना के दे देता हूँ। तो आइए मैं इसका आंसर करके देता हूँ। यह है चैप्टर 6 का question answer. Who visited the court of King Krishna Deva Raya? A stranger visited the court of King Krishna Deva Raya. What did Somappa bring with him? Somappa brought a multicolored plant. Who disclosed the secret of the multicolored plant? Tenali Raman disclosed the secret of multicolored plant. Why did Somappa color the leaves? Somappa colored the leaves to get more and more reward. What did the king give to Tenali Raman? The king gave Tenali Raman a 100 gold coins. Question number 3, जहाँ पे अपोजिट वर्ड बनाने के लिए कहा गया है, जिसमें डिस, अन और इम लगा के आपको अपोजिट वर्ड्स बनाना है। तो क्लोज का डिस्क्लोज हो गया, ऑर्डर का डिसऑर्डर हो गया, इस तरह से जितने भी वर्ड्स यहाँ पे दिया हुआ है सभी का यहाँ पे अपोजिट बना दिया गया है, आप इसको देखकर बना सकते हैं। Question number 4, use the magic wand to complete the following. इसमें भरने के लिए कहा गया है, मैजिक वैंड में ये वर्ड्स दिए हुए हैं, तो यहाँ पे मैंने डायरेक्ट इसका आंसर दे दिया है। ए नंबर में कॉल होगा, बी नंबर में ग्रास होगा, इस तरह से आप यहाँ पे देखकर उसको भर सकते हैं। क्वेश्चन नंबर 5, यहाँ पे फिल इन द ब्लैंक्स, इसको भरने के लिए कहा गया है। ब्रैकेट में जो वर्ड्स दिया हुआ है उसको देख के भरना है। तो ए नंबर में 1, बी नंबर में 2, सी नंबर में डियर, इस तरह से मिलता जुलता वर्ड्स दिया हुआ है और उसमें से एक जो सही है उसको भरना है। तो यहाँ पे मैंने इसका डायरेक्ट आंसर दे दिया है, आप इसको देखकर भर सकते हैं। क्वेश्चन नंबर 6, मेक सेंटेंसेस, यहाँ पे सेंटेंस बना दिया गया है, कुछ वर्ड्स दिया हुआ है यहाँ पे, जैसे कि फेरी, बकेट, डर्टी, और ये सेंटेंस जो मैंने बनाया है ये कम से कम छोटा सेंटेंस बनाने की कोशिश किया है। इसी तरह आप भी छोटा सेंटेंस बना सकते हैं जो आपको बनाने में आसान होगा और याद रखने में भी आसान हो जाएगा। तो यहाँ पे यह चैप्टर पूरी तरह समाप्त हो गया है। अगर आप लोगों को हमारे वीडियो से मदद मिलता है तो आप हमारे इस वीडियो को एक लाइक जरूर कीजिए और इसी तरह का और वीडियो हमारे चैनल में आते रहता है। आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और इसके अगले चैप्टर को पढ़ने के लिए हम लोग नेक्स्ट वीडियो में चलेंगे। तो आइए हम लोग नेक्स्ट वीडियो में चलते हैं।